जय हिंद दोस्तों, आप सभी का प्रवेश सर आपके लिए फिर एक और नए क्वेश्चन के साथ हाजिर है। इस बार स्क्रीन पे क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है। क्या कहा गया है? X and Y can do a piece of work in ten days and twenty days respectively. They work together but two days before the completion of the work X leave. In how many days was the work will completed? Okay, मैं हिंदी में समझाने की थोड़ा सा कोशिश करूंगा, आप ध्यान से समझना। एग्जामिनर ने कहा कि भाई ए और बी दो व्यक्ति थे, दोनों ने काम करने की शुरुआत की, बट काम खत्म होने से, काम खत्म होने से दो दिन पहले ए यानी दो दिन पहले एक्स चला गया, यानी कि एक पर्सन चला गया। तो देखिए इसमें सोचने वाली क्या है, अगर मैं बोलता है इसमें आफ्टर, टू डेज आफ्टर, तो मुझे पता था कि भी जाने वाला कितने दिन काम करके गया है। और अगर उसने बोला बिफोर, तो बिफोर में मुझे ये नहीं पता कि उसने कितने दिन काम किया, बट मुझे ये पता है कि उसने काम खत्म होने से दो दिन पहले काम छोड़ दिया। तो इसी कॉन्सेप्ट को हम ध्यान रखेंगे और कोशिश करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर इसने x दे रखा है, कितना मेरे को टेन दे रखा है, और y दे रखा है मुझे कितना दे रखा है आपका ट्वेंटी दे रखा है। एलसीएम तो आपको निकालना आ गया होगा, तो एलसीएम मैं इसका रख सकता हूँ आपका कितना रखें इसका ट्वेंटी रख लेते हैं क्योंकि ट्वेंटी ही निकलेगा। ये आएगा मेरा टू और ये आएगा मेरा वन। ओके, अब इन्होंने कहा कि भाई इन दोनों ने काम शुरू किया, मान लीजिए यहाँ से काम शुरू किया और यहाँ तक ये दोनों ए एक्स एंड वाई साथ रहे, बट ये दो दिन पहले मेरा कौन चला गया, मेरा एक्स चला गया। दो दिन पहले क्या हुआ, मेरा एक्स चला गया। इसका मतलब इसमें एक चीज़ तो मुझे कंफर्म है कि भाई एक्स गया है तो यानी कि वाई ने दो दिन फालतू काम तो किया होगा, किया होगा, पक्की बात है भाई। ये तो पता ना कि दो दिन उसके जाने के दो दिन बाद काम खत्म हो गया, इसलिए तो दो दिन पहले चला गया। इसका मतलब है कि ए जो मेरा ये है आपका कौन वाई, इसने दो दिन तक काम किया होगा, तो दो दिन में इसने दो काम किया होगा, यानी कि आप इसमें से दो माइनस करेंगे तो काम कितना बचेगा आपका एटीन। और ये एटीन काम तो दोनों ने साथ में किया होगा ना, तो वन प्लस का टू यानी थ्री, तो ये कितना हो जाएगा मेरा सिक्स डेज। सिक्स डेज में तो उन दोनों ने सात काम किया होगा, बट इसने पूछा in how many days was the work complete, पूरा काम कितने दिन में खत्म हुआ, तो भाई दो दिन उसने अकेले भी तो किया है, इसको आप ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास में एट डेज। ये टोटल कितना आएगा मेरा एट डेज, यानी कि आंसर तो मेरा ऑप्शन ए आएगा। एक बार फिर समझते हैं इस क्वेश्चन को। एग्जामिनर ने कहा बिफोर और एग्जामिनर कभी-कभी कहेगा आपको आफ्टर। बिफोर का मतलब है काम खत्म होने से पहले एक व्यक्ति चला गया, और जब वो काम खत्म होने से पहले एक व्यक्ति जब जाता है तो हमें ये नहीं पता होता कि वो उसने किस दिन काम किया, बट हमें ये तो पता है ना कि जो उसके साथ में दूसरा पार्टनर था उसने दो दिन फालतू काम किया होगा। तो थोड़ा सा उल्टा आपको लॉजिक लेना है कि भाई जो गया उसको छोड़ दो और जिसने फालतू काम किया उसको मल्टीप्लाई करके माइनस कर दो, और जो रिमेनिंग वैल्यू आएगी उनको दोनों की एफिशिएंसी को ऐड करके डिवाइड कर दो, तो आपका वहाँ तक का काम आ जाएगा। और फिर जो एक्स्ट्रा काम उसने किया है उस डे को जोड़ दो, तो टोटल वर्क यानी टोटल वर्क जो हुआ है कितने दिन में, वो आपके सामने आ जाएगा। ओके दोस्तों, ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। और मिलते हैं इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।